NewsClick में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे एक ऐसी पत्रकार से जिनका ताल्लुक North East इंडिया से है, उत्तर पूर्व भारत से। वहाँ से वो लगातार रिपोर्टिंग करती रही हैं, Conflict पर रिपोर्टिंग करती रही हैं, ऐसे हिस्सों के बारे में और ऐसे पहलुओं के बारे में जिनके बारे में मुख्य धारा का जो मीडिया है वह तकरीबन खामोश रहा है। इनकी अभी एक बहुत प्रमुख किताब आई है, बुलेटप्रूफ। जी हाँ, आज हम बात करने जा रहे हैं टेरेसा रहमान से, जो हमारे साथ इस समय NewsClick के ऑफिस में है। आपका स्वागत है टेरेसा।
शुक्रिया।
आपकी जो ये किताब है बुलेटप्रूफ, जिसे मुझ जैसे बहुत से लोगों ने सिर्फ एक ही बार में पूरा पढ़ लिया होगा, एक थ्रिल है इसमें, रोमांच है, Conflict की रिपोर्टिंग के क्या-क्या पहलू हो सकते हैं, इसको आपने बहुत खूबसूरती से लिखा। क्या जर्नी है, क्यों आपने इस किताब का शीर्षक दिया बुलेटप्रूफ?
एक्चुअली uh, मैं एक कॉन्फ्रेंस में गई थी तो वहाँ एक सेशन हुआ था ऑन Conflict रिपोर्टिंग। तो uh, सारे साउथ एशियन कंट्रीज़ के जर्नलिस्ट बैठे थे।
जी।
तो उनमें जब डिस्कशन चल रहा था तो मॉडरेटर ने मुझे पूछा मुझसे पूछा कि आप जब रिपोर्टिंग के लिए जाती है तो बुलेटप्रूफ जैकेट पहन के जाती है क्या?
<laughs>
तो मैं खुद हैरान हो गई कि ये ये सब बातें कभी सोचा भी नहीं था कि एक जर्नलिस्ट भी बुलेटप्रूफ जैकेट पहन सकते हैं। तो जैसे आपने कहा कि उत्तर पूर्व भारत बिल्कुल ही it is out of the radar of the so called national media. तो नेशनल मीडिया में हम लोग कम ही आते हैं और हमारी stories they are never told. So तो हम लोग जो रिपोर्टिंग करते हैं और this region has seen several decades of violent conflict. तो उस Conflict में हम लोग बड़े हुए हैं Conflict देख के, हमारे आंखों के सामने बॉम्ब ब्लास्ट हुआ है, हम हमने देखा है कि डर क्या होता है।
हम्म हम्म।
हम लोग मतलब दिल्ली में रह के आप समझ नहीं पाएंगे कि डर क्या चीज़ है, नो। तो उस वे, वैसे एक सिचुएशन में जर्नलिज्म करना वो भी एक बहुत ही चैलेंजिंग टास्क है।
जी।
और specially states like Nagaland, Manipur, वहाँ तो आपके न्यूज़पेपर ऑफिस में बॉम्ब डाल के चले जाएंगे, फिर डिक्टेट्स आएंगे कि आप पेपर नहीं छाप सकते हो, आपका पेपर जला देंगे, आपका and you know journalist are killed, injured, ये बहुत कॉमन हो गया है। तो it is like you know you simply a statistics, मतलब अगर आप मर गए तो एक another figure in the statistic.
हम्म हम्म।
So वही,
मेरे पत्रकारों का भी मारा जाना, उनका हिंसा का शिकार होना काफ़ी कॉमन है वहाँ।
हाँ, ये काफ़ी, हाँ, तो and there is no no support system. ऐसा कुछ नहीं है कि आपके लिए you know एक सोशल, लीगल, साइकोलॉजिकल कोई भी सपोर्ट सिस्टम नहीं है।
जी।
तो वो जो जब मुझे मुझसे पूछा गया कि आप बुलेट प्रूफ जैकेट पहन के जाती है क्या जब रिपोर्टिंग के लिए जाते हैं, तब मुझे ध्यान आया कि मैं तो बस एक नोटपैड और एक पेन लेके जाती थी। <laughs> मेरे मेरे लिए उत्तर पूर्व का स्टोरीज जस्ट एक you know normal statistics का स्टोरी नहीं होना चाहिए। और बहुत ही और Conflict रिपोर्टिंग एक बहुत ही मैस्कुलिन अफेयर है कि आप बोलें कि हाँ एक बॉम्ब ब्लास्ट हो गया, एक ये हो गया और उसके उसके you know इतने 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 मारे गए, इतना पकड़ा गया, those kind of things are very masculine.
हम्म।
लेकिन उसके उस उन स्टोरीज के पीछे जो स्टोरीज है, औरतों की स्टोरीज, द महिलाएं, बच्चे, how they are affected by conflict.
हम्म।
और मैं खुद एक journalist, how am I affected by this conflict. तो I think basically this is a story of a journalist. मेरी अपनी एक जर्नी करीब पंद्रह बीस साल की पत्रकारिता की।
हम्म हम्म। हम्म। और इस किताब में आप काफ़ी जगहों पे जो आपकी अहम रिपोर्टिंग रही, Manipur में जो फेक एनकाउंटर वाला है वो आपका आखिरी चैप्टर है जिस पे हम आगे और बात करेंगे। मैं जो आपसे जानना चाहती हूँ कि जो Conflict रिपोर्टिंग है, भारत में जो अवधारणा है, और ख़ास तौर से भी मैं आपसे आपका ध्यान इस ओर भी ले जाऊंगी कि Kashmir से काफ़ी खबरें आ रही हैं। आपकी किताब की कई चैप्टर्स मुझे याद आए जब मैंने Kashmir के जो जर्नलिस्ट हैं, Kashmir में जो महिलाएं, महिला पत्रकार गई हैं या वहाँ से जो लोग लिखना चाहती हैं, उनकी जब संस्मरण या उनके जब रिपोर्टाज देखे मैंने, तो मुझे लगा कि तकरीबन वही बातें आपने अपनी किताब में कही हैं। जैसे अभी आप कह रही हैं कि सिर्फ मैं कलम और एक पेन पेपर लेकर वहाँ रिपोर्टिंग कर रही थी। ये जो Conflict रिपोर्टिंग है, इसका जो मैस्कुलिनिटी है, मतलब मर्दों के बारे में, उनकी रिपोर्टिंग के बारे में, उनका वहाँ तक अप्रोच करना, जो हमारे इंडियन मीडिया का मेन मेन स्ट्रीम मीडिया में जो एक लंबे समय तक अवधारणा कॉन्सेप्ट रहा है, ये कैसे आपने देखा? बतौर महिला आपके लिए आसान रहा ये रिपोर्ट करना, बाकी मेन स्ट्रीम जगहों पे छपना, क्योंकि आप मेन स्ट्रीम दिल्ली में आप छपती रहीं, तहलका में आपकी रिपोर्ट्स से हंगामा रहा, बहुत उस पर फॉलोअप्स भी हुए। As a women conflict reporter कैसे आप देखती हैं खुद को?
जी, अम, अम, मैं मैं एक बात पे बिलीव करती हूँ कि you can only be a good journalist और ए बैड जर्नलिस्ट। आप अच्छी रिपोर्टर हो सकती है या ख़राब रिपोर्टर, लेकिन उसमें ये ये बात भी आ, मतलब बोलना आसान है, पर आप एक महिला होने से there are certain things which really matter, you know. आप कहीं भी चले गए, मैं चली गई, बट कभी मेरे साथ कोई हादसा नहीं हुआ, तो शायद मैं I was fortunate. अगर कुछ हो जाता तो एक और महिला के साथ क्या क्या हो सकता है आप अनुमान कर सकते हैं। और मतलब जैसे मैं खुद ही मतलब जैसे अब Manipur में मैं रिपोर्टिंग के लिए जाती थी तो इवनिंग जब हो जाता था तो गाड़ी के अंदर का लाइट ऑन होना है। हम लोग जब जाते थे तो एक एंबुलेंस हायर करके मैं जाती थी, तो वहाँ गाड़ी का लाइट ऑन होना होता है शाम होने के साथ साथ, so that security forces can see who is going गाड़ी में पता चले गाड़ी में कौन बैठा है।
अच्छा, ताकि पता चले कि गाड़ी में कौन बैठा हुआ है।
So those kind of things.
hmm.
तब maybe I was you know this book is also about my evolution you know. तब मैंने इतना सीरियसली सोचा भी नहीं था। और जैसे ना कि हाँ uh, शायद uh, मैं एक मिलिटेंट कैंप में गई तो मैं क्या पहन के जाऊंगी, तो थोड़ा मैं uh, जैसे फुल स्लीव्स पहन लिया एंड एक स्कार्फ ले लिया, you know, एक अंदर से एक वो करके कि
हम्म हम्म हम्म। मतलब मैं कंफर्टेबल रहूं, एडजस्ट हो जाऊं उस एनवायरनमेंट में।
हाँ हाँ हाँ। और वो लोग भी थोड़ा अनकंफर्टेबल रहते थे कि एक औरत से बात कर रहे हैं, you know, and वो लोग आँख के तरफ भी नहीं देखते थे, मतलब you know they they treated me with respect. वो तो उनका पब्लिसिटी विंग बहुत ही इम्पोर्टेंट विंग है, they understand the power of media.
hmm.
So उस हिसाब से it was quite interesting in many ways, it was quite thrilling. पर अभी जब मैं सोचती हूँ दस साल पहले मैंने जो पत्रकारिता की है, तो शायद I should have also thought about my personal safety. वो चीज़ मैंने कब बिल्कुल ही इग्नोर किया। सो I think ये जो जर्नलिज्म स्कूल्स है, मीडिया स्कूल्स में this conflict reporting should be made an important component कि आप अगर ऐसी सिचुएशन में हो, you know, आप किस तरह के प्रिकॉशंस ले सकते हैं और लेना चाहिए।
हम्म हम्म।
And not just physical safety, ये जो mental trauma, that is something जो दिखाई नहीं देती है। साइकोलॉजिकली आपको कैसे इफेक्ट करता है Conflict, वो वो चीज़, एक डेड बॉडी, एक वायलेंट सीन देख के आपको आपके अंदर कैसा एक वो रह जाएगा, आप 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 इमेजिन भी नहीं कर सकते हैं।
जैसे आपने Manipur फेक इनकाउंटर वाला जो आपका आखिरी चैप्टर है, जिसमें आपने लिखा है कि वो चैप्टर या वो जो आपकी पूरी रिपोर्ट थी वो आपके साथ आपको रात में भी परेशान करती रही, उस दौरान आप प्रेग्नेंट थी और पूरी जो आपकी ज़िंदगी थी वो उस रिपोर्ट से बहुत प्रभावित हुई।
तो जी जी। जी। तो अ, वही मैं मतलब इनफैक्ट मैं मैं I had to go to a psychiatrist also just for counselling, you know, क्योंकि मुझे पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर हो गया था। तो uh, मैं मैं अपने बच्चों पे चिल्लाने लगी थी, किसी को मैंने मार दिया ऐसा, मतलब बहुत गुस्से में रहती थी। और खुद का एक इनसिक्योरिटी था, you feel so vulnerable, क्योंकि there was uh, I had to, it's a legal battle also because I was a witness, so uh, I had to you know judicial commission, SIT, CBI सब ने इंटरोगेट किया। तो वो एक बहुत ही लोनली बैटल होता है मतलब एक ऐसा रीजन से आप आए, दिल्ली में बैठ के आप समझ नहीं सकते कि कितना एक लोनली होता है वो उस तरह का एक माहौल को फेस करना। और उसके बाद जब आप बिल्कुल ही जैसे नर्वस ब्रेकडाउन टाइप का हो जाए तो आप आ, मतलब मजबूर हो जाते हैं कि एक काउंसलिंग आपको ज़रूरत पड़े।
हम्म हम्म।
तो इसीलिए मैं और मतलब मुझे बा, बाद में पता चला कि there are some international organization जैसे इंटरनेशनल वीमेंस मीडिया फाउंडेशन वो लोग एक कोर्सेस कराते हैं hostile environment and first aid training उस तरह का कोर्सेस हाँ पत्रकारों के लिए स्पेशली महिला पत्रकारों के लिए।
जी। जो पत्रकारों के लिए होता है। हम्म। हम्म हम्म।
तो वैसा ट्रेनिंग कभी हम लोगों ने पाया नहीं। हम लोग फ़ील्ड में गए फ़ील्ड में देखे और फ़ील्ड में सीखे।
हम्म हम्म।
तो मैंने सोचा कि मैंने जो सीखा एटलीस्ट मेरी किताब की थ्रू माय बुक कोई अगर नया मीडिया स्टूडेंट कुछ सीखे या इस पे कुछ एनालिसिस कर सके या फर्दर रिसर्च भी कर सके। और देर आर सर्टेन सिचुएशंस जो जैसे conflict reporting will spring surprises अचानक कुछ हो जाता है एंड शायद वो शायद मेरे साथ ही होगा और कभी होगा भी नहीं लेकिन वो सोच भी नहीं सकता है।
मैं उसको पहले से आदमी सोच नहीं सकता कि ऐसा होने वाला है।
हाँ।
जैसे आप मुईवाह से मिलने गई तो भी उसी तरह से रहा, आप इतने समय से इंतज़ार कर रही हैं।
हाँ। हाँ।
थोड़ा उनसे जो मुलाकात रही, कुछ उनके बारे में, संगठन के बारे में और अपनी रिपोर्ट के बारे में दर्शकों को बताइए।
हाँ वो एक काफ़ी इंटरेस्टिंग था क्योंकि it took me a long time मतलब Nagaland जाके भी मुझे पाँच छः दिन वेट करना पड़ा उनके साथ अपॉइंटमेंट के लिए। फिर रास्ते में there was a conflict there was a clash then एक there was
हाँ, थोड़ा उस लीडर के नाम और लीडर के बारे में भी थोड़ा सा बताएँ।
हाँ तो थोड़ा टीयर गैस मतलब फायरिंग हुआ। फिर मतलब मैं आ, पहली बार सोचा था और किसी को घर में पता भी नहीं था कि मैं <laughs> कहाँ हूँ क्या कर रही हूँ। तो वही मैं उस वक्त भी मैं सोच रही थी कि आज अगर मैं घर वापस नहीं जाऊँ अगर मैं यहीं पे मतलब I be reduced to a statistic मतलब कि चलो और एक उत्तर पूर्व में रिपोर्टिंग करते वक्त और एक पत्रकार मारे गए। तो उस तरह का भी अगर होता मतलब मैंने it did not strike me and then when I interviewed Mister Muivah जो N S C N I M के चीफ है तो अब basically you know I think एक महिला होने के कारण या व्हाट मतलब मेरी सोच अलग है थोड़ा तो मैंने उनको डायरेक्ट वो दोस्त पॉलिटिकल क्वेश्चंस नहीं पूछे। मैंने उनके अच्छा आप क्या खाते हैं क्या पहनते हैं?
खाने के बारे में पूछा आपने।
मतलब you know तो वो थोड़ा हैरान रहे कि ये तो डायरेक्ट वो पीस टॉक्स के बारे में बोलिए ऐसे नहीं पूछा।
हम्म।
तो धीरे धीरे you know उनको बाकी हाँ हाँ तो लास्ट में उन्होंने अपना वो जो उनके साथ बैठे थे उनको कुछ कान में बोला।
खोला परत दर परत,
तो मैंने लास्ट में जब निकलते वक्त मैंने पूछा कि इन्होंने क्या बोला क्या कमेंट किया?
क्या कमेंट किया?
तो बोला this reporter is very cunning. तो ये मतलब <laughs> मेरे लिए आई थिंक एक पत्रकार के लिए बहुत बड़ा कॉम्प्लीमेंट है। <laughs> मैंने कभी सोचा नहीं था कि मैं कनिंग हूँ but you know so you know अलग अलग टाइप का एक्सपीरियंसेस है विच um, कभी मुझे सोच के लगता है कि क्या मेरे साथ सच में हुआ था ये you know ऐसा भी लगता है।
हम्म। hmm. हम्म।
बट यस एंड पूरी फैमिली में मैं फ़र्स्ट पत्रकार हूँ। Uh, तो कोई गाइड करने वाला भी नहीं था कोई मेंटर भी नहीं था तो I was on my own कि पूरी तरह से जो सीखा।
पूरी तरह से। हम्म। थोड़ा सा Manipur वाला जो एक फेक एनकाउंटर वाली स्टोरी है जिसने Manipur की पॉलिटिक्स में और पूरे उत्तर पूर्व की पॉलिटिक्स में एक ऐसा एविडेंस पैदा किया कि हाँ ये एनकाउंटर फेक है और मुझे लगता है कि काफ़ी आंदोलन भी उस पर हुआ और जो दोषी थे उन्होंने भी कॉन्फेस किया कि हाँ ये एनकाउंटर फेक था।
हम्म हम्म
हालाँकि उसका आपके ऊपर बहुत असर पड़ा क्योंकि बहुत लंबी प्रक्रिया रही, आपको एसआईटी, सीबीआई, बाकी और तमाम जाँच एजेंसीज के पास लगातार जाना पड़ा।
हम्म।
ये जो पूरी स्टोरी रही कैसे आप देखती हैं और Manipur अभी भी चर्चा में है, उत्तर पूर्व अभी भी चर्चा में है?
देखिए उस स्टोरी के बाद मैं आज तक Manipur गई नहीं क्योंकि मुझे बहुत टॉप ऑफिशियल्स ने बोला कि तुम मत जाओ you know सो उस उस स्टोरी ने मुझे हिला के रख दिया actually you know and then and then जो बाद में जो जुडिशियल प्रोसीडिंग्स है ना एक कोर्ट समन घर में आना that is a big thing मेरे पापा रिसीव कर रहे हैं और बोला कि तुम्हारे लिए एक समन आया है। वो डर रहे थे कि इसको रिसीव करे या ना करे you know and then मुझे लगा कि अभी तो जाना पड़ेगा you know face करना पड़ेगा। So it was not just another story हम लोग जर्नलिस्ट सोचते नहीं है कि स्टोरी कर दिया। उसके बाद जो कॉन्सिक्वेंसेस दैट लीगल कॉन्सिक्वेंसेस जो हो गया तो वो फेस करना उसके ऊपर देख एक ट्रॉमेटिक फिर आप आप जैसे आई वॉज़ एक्सपेक्टिंग मैं मैं प्रेग्नेंट थी तो उस हालत में you know to face मतलब this kind of grilling this kind of questioning and then
हम्म हम्म। कि आपने उसमें लिखा है कि बिल्कुल ऐसा लगता था कोर्ट जाके जैसे आप क्रिमिनल हैं।
हाँ तो और बाद में अभी भी आई आंसर कोर्ट समन्स जब जब मैं मैंने रिफ्यूज़ कर दिया कि मैं इम्फाल नहीं जाऊंगी तो मेरे लिए गुवाहाटी में स्पेशल वो होता है। तो गुवाहाटी जा कोर्ट में तो लोग भी हैरान हो जाते हैं कि आप कैसे इस केस में <laughs> आप कैसे मतलब क्योंकि Manipur से आते हैं आ, मतलब उनके लॉयर्स आते हैं उनके पुलिस के लोग आते हैं और मैं अकेले यहाँ खड़ी होके I am you know giving my and then this whole story was based on uh, some photographs taken by an anonymous photographer.
हम्म। हम्म हम्म।
तो मेरे ऊपर वो बर्डन भी था कि I have to protect that photographer's identity as well मैं वो सामने नहीं आना चाहता है तो मैं खुद को बचाऊं और फिर उनको भी बचाऊं।
क्योंकि वो सामने नहीं आना चाहते थे।
एंड रिपीटेडली मेरे ऊपर वो प्रेशर था कि उनके उनके बारे में हमें बताओ उनका नाम रिवील करो। सो, I had to just say that you know I am this is against the freedom of the media. So so this was very difficult and बिल्कुल ही नया एक्सपीरियंस था जो जिसने जिस इंसिडेंट ने मुझे बहुत कुछ सिखाया है।
हम्म,
And I feel that you know I would like to share it with at least media students who report from those regions.
और कम से कम एक दस्तावेज किताब के तौर पे सामने है।
जी जी।
ये बताइए, जैसे आप हैं, राना अयूब हैं, कई और लोग हैं जिन्होंने बहुत इम्पोर्टेंट घटनाओं पर इंसिडेंट ऐसे रहे जिन पे रिपोर्ट की और उसका उनके निजी ज़िंदगी में जो प्राइवेट लाइफ है, अपनी पर्सनल लाइफ है, उस पर भी बहुत असर पड़ा। क्या अभी जो हमारा पूरा पत्रकार का ग्रुप सर्कल है, मीडिया का सर्कल है, वह कहीं से कुछ मदद करता है, खड़ा होता है कहीं ऐसे क्राइसिस के समय?
हाँ, अभी मुझे लगता है कि बहुत सारे जैसे ग्रुप्स है वीमेन जर्नलिस्ट के, network of women in media, फिर South Asia women in media, then you know, तो एटलीस्ट महिलाओं के जो ग्रुप है वो लोग एक एटलीस्ट you know एक सपोर्ट में एक चिट्ठी भी दे दे, एक पिटिशन, वो भी एक I think it matters. So I think now we are little more organised, थोड़ा एक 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 वॉइस तो निकलता ही है, बट स्टिल I feel कि हम we we need to be more more vocal कि एंड then specially हमारे जैसे रीजन में we we should involve more women journalist, specially जो छोटे छोटे कस्बे में करती है काम या छोटे गांव से रिपोर्टिंग करते हैं, उनके लिए कैसा एक चैलेंजेस फेस करते हैं।
जी।
क्योंकि एक बार मैंने बिहार पटना में एक कॉन्फ्रेंस में मैंने उर्दू पत्रकारिता के जर्नलिस्ट से मिले थे, तो वो उनके एक्सपीरियंसेस सुन के मुझे लगा कि you know that basic facilities जैसे इंटरनेट का भी प्रॉब्लम है, एंड then रात को ट्रैवल करना कुछ गाँव में कुछ इलाकों में इज़ सो डिफ़िकल्ट.
हम्म हम्म।
जैसे मैं मुंबई गई तो रात को एक बारह बजे कोई बोला चलो हम लोग let's go for a walk, मतलब हम सोच भी नहीं सकते कि रात को बारह बजे कुछ एरियाज में specially Manipur, Nagaland, you know it's six o'clock is curfew, आप घर पे हो अंदर।
हम्म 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 हम्म
सो, एक अलग ही दुनिया है वो। तो वहाँ I think और जागरूकता की ज़रूरत है कि हम एकजुट होके एटलीस्ट एक सपोर्ट सिस्टम तो बनाएं, एक नेटवर्क तो बनाएं और औरत औरतों के लिए, महिला पत्रकारों के लिए, so that they come out और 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 महिलाएं आ जाए इस प्रोफेशन में, छोटे छोटे गांव में, जैसे छोटे छोटे
हम्म। और उनके पास कोई बैकअप हो, कुछ सिक्योरिटी का थोड़ा सा हिसाब हो।
बैकअप हो। हाँ हाँ हम्म,
आपका ताल्लुक Assam से है, आप गुवाहाटी से तकरीबन 200 किलोमीटर दूर रहती हैं।
जी जी।
और आपने आपका अपने किताब में भी लिखा है और आप लगातार कहती भी रही हैं कि जो उत्तर पूर्व है इसके बारे में मुख्य धारा का मीडिया बहुत कम, जब तक कुछ बम ब्लास्ट या कोई बड़ी घटना ना हो जाए तब तक हम नहीं बात करते। अभी आपका जो राज्य है वो चर्चा में है, उसकी वजह NRC है, 19 लाख लोगों के नाम नहीं है, बहुत बड़ी घटना है और धीरे धीरे ये मुद्दा कुछ अखबारों तक मेन स्ट्रीम में आया, इस पे चर्चा है, रोज़ बात हो रही है। ये कैसे आप इस मुद्दे को देखती हैं NRC को, जिसमें इतने बड़े पैमाने पर लोगों के नाम नहीं और ख़ास तौर से माइनॉरिटी के लिए एक बहुत बड़ा ट्रॉमा के तौर पे, बहुत बड़ा एक दुस्वप्न के तौर पे NRC का एक खतरा। हमने लगातार खबरें देखी कि लोग किलोमीटर किलोमीटर जा रहे हैं, पैसे उधार ले रहे हैं, बच्चे मर जा रहे हैं, ये सारी चीज़ें। आपके लिए NRC as a journalist, as a women journalist, as a citizen of Assam क्या है?
सी uh, हम हम सब चाहते हैं कि एक फ्री एंड फेयर NRC हो, but NRC should not turn into a humanitarian crisis. किसी के साथ अन्याय नहीं होना चाहिए, सबको समान वो एंड मतलब हम we believe in the constitution of India, तो संविधान में जो लिखा है उस हिसाब उसको मद्देनज़र रखते हुए सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलना चाहिए to fight their case. But I think अभी जो कंफ्यूजन चल रहा है, नोबडी नोस क्या होने वाला है आगे, क्या करेंगे अगर कोई किसी का नाम बिल्कुल ही ना आए तो उनके साथ क्या होगा। There is total lack of clarity. तो I think उस इसीलिए लोग आतंकित है, लोग डरे हुए हैं जिनके नाम नहीं आए हैं। तो it's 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 a very, and I think politicians are also playing with this issue. तो अब आगे क्या होगा, nobody is sure, nobody can tell.
क्योंकि हमें डिटेंशन सेंटर की तो फोटो मिल रही हैं कि ये सबसे बड़ा डिटेंशन सेंटर बन रहा है, भारत में इतना बड़ा डिटेंशन सेंटर नहीं, कोई कह रहा है कि एशिया का सबसे बड़ा डिटेंशन सेंटर है।
हाँ। हाँ।
तो यानी एक हमने मान लिया है कि आबादी के एक बड़े हिस्से को हम डिटेंशन सेंटर में रखेंगे, उनसे बुनियादी सुविधाएं छीन लेंगे, और इसके साथ ही जुड़ा हुआ है सिटीजनशिप अमेंडमेंट का जो प्रस्ताव है, जिसमें आप ही मान के चल रहे हैं कि बाहर से आने वाले हिंदू तो तुरंत भारतीय नागरिक हो जाएंगे, लेकिन जो मुसलमान बाहर से आएंगे वो नहीं। तो ये जो इनसिक्योरिटी है इसने कितना डिवाइड किया है Assam को?
डिवाइड तो किया है ये, and then as a as a human being I don't support detention centres. आप You try to find out more human ways to deal with it. मेरे मेरे हिसाब से एक मानवीय दृष्टि से इस मसले का हल होना चाहिए। एंड दैट कंफ्यूजन, एक जो क्या होने वाला है किसी को नहीं पता, वो वो चीज़ I think there should be some clarity from the government and from the authorities. And I think हम सब ह्यूमन बीइंग्स है, एक migration is a part of you know human civilization. तो उस हिसाब से देखें तो एक ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस पे we should not go towards a humanitarian crisis. We should think of ways to solve this problem in a reasonable way.